चंडीगढ़ के सेक्टर पैंतीस हॉर्टिकल्चर दफ्तर के बाहर अंडरग्राउंड जा रही गैस लाइन की पाइप फटने से आसपास के घरों में दहशत का माहौल बन गया। जानकारी के अनुसार यहां किसी काम को लेकर जे सी बी खुदाई कर रही थी, उसकी चपेट में वहां से अंडरग्राउंड गुजर रही गैस की पाइपलाइन आ गई। एक जोरदार धमाके से पाइप फटा और वहां आग लग गई। जे सी बी भी आग की चपेट में आ गई। जहां धमाका हुआ उससे कुछ ही दूरी पर कम्युनिटी सेंटर है, जहां इलाके की पार्षद अंजू कत्याल कुछ काम करवा रही थी। जैसे ही उन्होंने धमाके की आवाज सुनी वे भी मौके पर पहुंच गई। उन्होंने तुरंत फायर ब्रिगेड को कॉल किया और गैस सर्विस प्रोवाइडर को भी इसकी जानकारी दी। इसके कुछ ही समय बाद दमकल की गाड़ियां मौके पर पहुंची। आप पार्षद अंजू कात्याल ने कहा, मैं कम्युनिटी सेंटर में कुछ काम कर रही थी। अचानक तेज ब्लास्ट की आवाज सुनी, बाहर जाकर देखा जमीन से काफी गैस ऊपर की तरफ निकल रही। तुरंत इसकी सूचना दमकल विभाग को दी। मौके पर दमकल विभाग ने कुछ ही देर में आग पर नियंत्रण पाया।
एक्चुअली मैं ऑफिस में ही थी, तभी मेरे को आवाज़ आई कि बहुत ज़ोर से आवाज़ आ रही है। बाहर जाके देखा तो पता चला कि ये गैस पाइपलाइन की का शोर है। तो ऊपर इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट से भी मनप्रीत जी, अभिषेक जी, जेई यहीं पर बैठे हुए थे, वो भी नीचे आ गए। और उसके बाद हमने शोर सुना तो हमने मैंने नेट से देख के अदानी वालों को कॉल किया। उसके बावजूद मैंने उनको कॉल किया है, उनका इमीडिएट रिएक्शन होना चाहिए था कि मैम हम यहाँ पे पहुँच रहे हैं। उनका था कि ये एरिया मैम हमारा नहीं है। तो मैंने कहा ये तो बहुत ही गलत जवाब है आपका, इतनी क्रिटिकल कंडीशन में आप कह रहे हैं ये एरिया मेरा नहीं है, ये मेरा नहीं है, it's not fine. उसके बाद हमने फायर स्टेशन फ़ोन किया और विद इन थ्री मिनट्स वो गाड़ी यहाँ पे पहुँच गई। जैसे ही वो मौके पर गाड़ी पहुँची उसी टाइम अभी आग लगनी स्टार्ट हुई। विद इन हाफ आवर उन्होंने इसको आग को कंट्रोल कर सके, क्योंकि पाइपलाइन का पॉइंट ही नहीं पता चल रहा था कि वो बंद कहाँ से होनी है। उनको ये देखते देखते पंद्रह मिनट लग गए और उन्होंने जब वो पॉइंट बंद किया तब उसने आग पकड़ना कम किया। और मौके पर ही D S F O Lal Bahadur ji, sub fire officer Amarjeet Singh ji, L F M Baljinder Singh ji, Sukhwinder Singh ji, Sandeep ji, Hanif Mohammad ji सब पहुंचे और चार गाड़ियां यहाँ पर पहुंची हैं जिन्होंने कंट्रोल किया।
मैम जिस तरीके मैम जिस तरीके से अगर जहाँ पे हादसा हुआ है उसके साथ ही जो है काफ़ी घर भी हैं और ऐसे में एक बड़ा हादसा जो है होने से टल गया है।
ये बहुत ही बड़ा हादसा होने से बच गया। ये फायर स्टेशन का मैं thanks अदा करती हूँ कि उन्होंने इतनी जल्दी पहुँच के इस आ, मौके को संभाला। बेसिकली वो हॉर्टिकल्चर डिपार्टमेंट का ऑफिस है वहाँ पर, वो बाहर जो है वो सीवरेज पाइपलाइन लीकेज की प्रॉब्लम थी और अदानी वालों की जो गैस है वो छः फुट के डेप्थ होनी चाहिए और उनकी वो चार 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 फीट की डेप्थ पर थी।
चार फुट।
तो ये प्रॉब्लम बेसिकली इस वजह से आई है। तो उनको भी नोटिस इशू करना चाहिए कि तुमने इतने चार फुट पे क्यों रखी हुई है।
हम्म।
वो जे सी बी तो अभी तीन फुट भी नहीं गई थी और वो पाइपलाइन फट गई है।
चंडीगढ़ के सेक्टर तैंतीस हॉर्टिकल्चर के दफ्तर के बाहर कुछ ही देर पहले जो है एक पाइपलाइन से ब्लास्ट का मामला सामने आया। मेरे पीछे तस्वीर देख सकते हैं जो हॉर्टिकल्चर का दफ्तर है और इसके बाहर यहाँ पर जो है काम चल रहा था। सूत्रों के मुताबिक जो जानकारी मिली है, जे सी बी द्वारा जो है खुदाई की जा रही थी और उस खुदाई जो है पाइपलाइन पे टच हुई और जिसके बाद वह ब्लास्ट हुआ और ब्लास्ट के बाद आग ने अपना रूप ले लिया, जिसके बाद इसकी सूचना मिलते ही साथ ही कुछ ही दूरी पर जो है कम्युनिटी सेंटर है। कम्युनिटी सेंटर में जो आम आदमी पार्टी पार्षद हैं अंजू अंजू कत्याल जी, उनको ये सूचना मिली तो उन्होंने इसकी सूचना दमकल विभाग और अदानी गैस को भी दी। तो मौके पर कुछ ही देर पर जो है दमकल विभाग की टीम यहाँ पर पहुंची और आग पर काबू पा लिया। वहीं इस पूरे घटनाक्रम को लेकर आम आदमी पार्टी पार्षद अंजू कत्याल का क्या कहना है, सुनाते हैं हम आपको इस रिपोर्ट में। चंडीगढ़ से कैमरामैन रवि के साथ अजीत कुमार झा की रिपोर्ट।
अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आज ही सब्सक्राइब करें, साथ ही लाइक और शेयर करना ना भूलें।